अब आप हमारी सभी वीडियो अनअकैडमी पर भी देख सकते हैं। उसके लिए आपको Unacademy learning app play store से डाउनलोड करना होगा और वहां पर आप मोहित कुमार कश्यप सर्च करेंगे तो आपको हमारे सभी कोर्सेज जो कि S S C, railway, C TET, U P TET और अन्य कॉम्पिटिटिव एग्जाम के पर्पज़ से बनाए गए हैं सभी अवेलेबल हो जाएंगे। डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक भी दिया है।
हे गाइस, जैसे कि हमने Lucent GK की सीरीज़ स्टार्ट की है, कल मैंने आपको हंड्रेड क्वेश्चन यहाँ पर कराए थे, एक हज़ार क्वेश्चंस हम यहाँ पर Lucent GK के कराकर चल रहे हैं। वो क्वेश्चंस कराकर चल रहे हैं जो मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं, मोस्ट एक्सपेक्टेड हैं आने वाले कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए। ये किसी पर्टिकुलर एक एग्जाम पर फोकस नहीं है, सभी एग्जाम इसके अंदर आएंगे। S S C C G L, C H S L, C P O, S S C M T S, S S C G D है, रेलवे का कोई भी एग्जाम है, आर पी एफ एग्जाम है, ठीक है, और यू पी एस सी है, यू पी पी सी एस में क्वेश्चन पूछे जाते हैं, वीडियो का एग्जाम आ रहा है, तो सभी एग्जाम्स के लिए बेनिफिशियल है। क्योंकि लूसेंट के जो क्वेश्चंस हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं, उसी को ध्यान में रखते हुए हम ये एक हज़ार क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कराकर चल रहे हैं। तो बस अपना सपोर्ट बनाए रखें। इस वीडियो को जितना लाइक कर सकते हैं, अपने हिस्से का तो लाइक कीजिए ही, एक से ज़्यादा तो लाइक कोई नहीं कर सकता, तो अपने हिस्से का लाइक ज़रूर करके चलें और साथ ही इसे शेयर करके चलें व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर। और आप न्यू हैं, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि नोटिफिकेशन भी आपको मिलती रहे। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज के ये क्वेश्चन। और हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है कि घेंगा रोग किसकी कमी से होता है? तो घेंगा रोग होता है आयोडीन की कमी से, ठीक है। खाने में जो हम यूज़ करते हैं नमक के अंदर आयोडीन होता है, आयोडीन युक्त नमक खाते हैं, ठीक है, तो वही आयोडीन होना चाहिए बॉडी के अंदर, तो घेंगा रोग नहीं होगा। कौन सी ग्रंथि इंसुलिन स्रावित करती है? तो वो होती है अग्नाशय। इंसुलिन का स्रावित करती है इंसुलिन, और वो होती है अग्नाशय। इंसुलिन की कमी से ही डायबिटीज़ का रोग होता है, शुगर का रोग होता है। नेक्स्ट है, डूरंड कप का संबंध किस खेल से है? तो वह है फुटबॉल से। डूरंड कप फुटबॉल से संबंधित है। भारत का सबसे बड़ा बांध कौन सा है? तो हीराकुंड बांध है भारत का सबसे बड़ा बांध, ठीक है, जो कि महानदी पर है, उड़ीसा राज्य में है। एक सौ पाँच नंबर क्वेश्चन है कि संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भारतीय भाषाओं को मान्यता दी गई है? तो वो है बाईस भाषाएं, ठीक है। संविधान की आठवीं अनुसूची में कुल कितनी भाषाएं आ जाती हैं? वो है बाईस भाषाएं। फिर आता है कि चीन की मुद्रा कौन सी है? तो वो है युआन। युआन है चीन की मुद्रा। रेड क्रॉस के संस्थापक कौन है? Henry Dunant. Henry Dunant Red Cross जो एक संस्था है उसके संस्थापक हैं। हीमोग्लोबिन की कमी से कौन सा रोग हो जाता है? हीमोग्लोबिन की कमी से होता है एनीमिया, जो कि ब्लड के अंदर रक्त की कमी, खून की कमी हो जाती है, उसको एनीमिया बोला जाता है, और वो हीमोग्लोबिन की कमी के कारण ही ऐसा होता है।
नेक्स्ट है कि भारत की कोकिला कौन कहलाती है? भारत की कोकिला कहा जाता है सरोजनी नायडू को, ठीक है, जो कि भारत की कोकिला है। दिल्ली में कुतुब मीनार किसने बनवानी शुरू की थी? तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने कुतुब मीनार बनवानी शुरू की और इसको खत्म करवाया था, इसको कंप्लीट कराया था इल्तुतमिश ने। इसके साथ दो व्यक्तियों का नाम और जुड़ता है, वो है फिरोज शाह तुगलक, उसने भी इसकी मरम्मत कराई थी। और उसके बाद आता है सिकंदर लोदी। सिकंदर लोदी को भी कुतुब मीनार की मरम्मत कराने का श्रेय जाता है। तो चार लोगों का नाम इस कुतुब मीनार को बनाने से संबंधित जुड़ा हुआ है। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय के संस्थापक कौन थे? तो वो थे मदन मोहन मालवीय। मदन मोहन मालवीय, जिन्होंने बनारस हिंदू विश्वविद्यालय की स्थापना की। अर्थशास्त्र के लेखक कौन है? अर्थशास्त्र के लेखक हैं चाणक्य, ठीक है, चाणक्य। चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु चाणक्य, कौटिल्य के नाम से भी जाना जाता है और इन्हें विष्णुगुप्त के नाम से भी जाना जाता है। विवेकानंद स्मारक कहाँ पर स्थित है? तो यह है कन्याकुमारी, तमिलनाडु के कन्याकुमारी में विवेकानंद स्मारक स्थित है। दक्षेश का मुख्यालय कहाँ पर है? दक्षेश है काठमांडू, नेपाल। नेपाल की राजधानी काठमांडू में। दक्षेश के कितने देश सदस्य हैं? तो इसमें कुल आठ सदस्य देश हैं दक्षेश के अंदर, जो कि है भारत, नेपाल, बांग्लादेश, श्रीलंका, मालदीव, भूटान, पाकिस्तान और अफगानिस्तान। आठ एशियन देशों का ही समूह है दक्षेश। आगे बात करें तो भारत की तटरेखा की लंबाई कितनी है? तो सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर। इस सात हज़ार पाँच सौ सोलह किलोमीटर में अंडमान निकोबार और लक्षद्वीप की भी लंबाई को जोड़ा गया है। अगर लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार को छोड़कर भारत की केवल मुख्य भूमि की बात की जाए तो केवल चौंसठ सौ किलोमीटर तटरेखा की लंबाई होती है, ठीक है, ध्यान रखेंगे। फिर है कि विश्व में अभ्रक यानी कि माइका का सर्वाधिक उत्पादन किस देश में होता है? तो वो होता है भारत में। अभ्रक का सर्वाधिक उत्पादन, माइका का उत्पादन भारत में। नेक्स्ट है कि ग्रांड ट्रंक रोड किसने बनवाई थी? तो शेरशाह सूरी के द्वारा ग्रांड ट्रंक रोड का निर्माण कराया गया था। विटामिन बी की कमी से कौन सा रोग होता है? बेरी बेरी होता है विटामिन बी की कमी से, ध्यान रखेंगे। और ये होता है विटामिन बी वन, जो जिसको बोला जाता है, केमिकल नेम है जिसका थायमीन, ठीक है, थायमीन, ध्यान रखेंगे। फिर है विटामिन सी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो होता है स्कर्वी। स्कर्वी रोग जो होता है विटामिन सी की कमी से, याद रख सकते हैं। बी से बेरी बेरी, बी से सी से स्कर्वी, वैसे एस स्कर्वी एस से होगा लेकिन सी से याद रख सकते हैं स्कर्वी, ठीक है। और विटामिन जो सी है उसका रासायनिक नाम होता है एस्कॉर्बिक एसिड।
एस्कॉर्बिक एसिड, ठीक है। तो दोनों ही काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखेंगे। दूध में कौन सा विटामिन नहीं होता? तो दूध में विटामिन सी नहीं पाया जाता। क्लियर। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन है विटामिन डी की कमी से कौन सा रोग होता है? तो रिकेट्स होता है विटामिन डी की कमी से। फिर है कि किस विटामिन की कमी से खून का थक्का नहीं जमता? तो वो है विटामिन के। सभी विटामिन के केमिकल नेम से संबंधित मैंने अलग से वीडियो बना रखी है, तो आप उसे जरूर देख लेना, ठीक है। अगर आप सर्च करेंगे विटामिन और gurukul hub यूट्यूब चैनल पे जाकर सर्च करेंगे विटामिन, विटामिन के साथ gurukul hub डाल देंगे तो विटामिन की जितनी भी वीडियो हमारी होंगी वो सारी आपके सामने आ जाएंगी। तो किसी भी वीडियो को देखने का सबसे बेस्ट तरीका यही है हमारे चैनल पर, ठीक है। आगे चलते हैं कि विटामिन ई की कमी से कौन सा रोग होता है? तो होता है बांझपन का रोग हो जाता है विटामिन ई की कमी के कारण। और विटामिन सी का रासायनिक नाम जैसे कि अभी मैंने बताया एस्कॉर्बिक एसिड है। वसा में घुलनशील विटामिन कौन से हैं जो कि वसा में घुलनशील हैं? तो वो हैं ए और ई। ए और ई वसा में पूरी तरह से घुल जाते हैं, ठीक है। और जो पानी में घुलनशील है वो बी, सी, डी और के, ये पानी में घुलनशील होते हैं। सादा नमक का रासायनिक नाम क्या है? Sodium chloride, N A C L. N A C L जो कि हम नमक खाने में यूज करते हैं उसको बोलते हैं N A C L, sodium chloride. हंसाने वाली गैस का रासायनिक नाम क्या है? तो वह है nitrous oxide, N two O, N two O, nitrous oxide. धावन सोडा का रासायनिक नाम क्या है? Sodium carbonate. धावन सोडा वो होता है जो कपड़े धोने के काम में आता है, धावन सोडा, ठीक है, उसे कहते हैं सोडियम कार्बोनेट। एक होता है खाने का सोडा, ठीक है, और उसको बोला जाता है बेकिंग पाउडर भी बोला जाता है, ठीक है। और उसका जो केमिकल नेम है सोडियम बाइकार्बोनेट, सोडियम बाइकार्बोनेट। आगे आते हैं नेक्स्ट है पीतल किन दो धातुओं का मिश्रण है? तो पीतल में तांबा और जस्ता दोनों होते हैं, जस्ता और तांबे का मिक्सचर होता है। फिर आता है कि कैल्सीफेरॉल किस विटामिन का रासायनिक नाम है? तो विटामिन डी, ठीक है, विटामिन डी का रासायनिक नाम कैल्सीफेरॉल है। नेत्रदान में नेत्र के किस भाग का ध्यान किया जाता है? तो कॉर्निया का, जो आंख का जो पार्ट होता है कॉर्निया, उसको डोनेट किया जाता है। किस विटामिन में कोबाल्ट पाया जाता है? तो विटामिन बी ट्वेल्व में कोबाल्ट पाया जाता है। फिर आता है कि कोशिका का पावर हाउस किसे कहा जाता है? माइटोकॉन्ड्रिया को कोशिका का पावर हाउस बोला जाता है। काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी एग्जाम में देखने को मिल जाता है। लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? तो वो होता है अस्थि मज्जा में, उसे बोलते हैं बोन मैरो, ठीक है। लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण हमारे शरीर के किस भाग में होता है? अस्थि मज्जा में। फिर है कि राष्ट्रीय विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो वो मनाया जाता है अट्ठाईस फरवरी को। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस अट्ठाईस फरवरी।
आगे चलते हैं, आगे है ब्लड प्रेशर मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? तो वो होता है स्फिग्मोमैनोमीटर। स्फिग्मोमैनोमीटर ब्लड प्रेशर मापने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है? स्फिग्मोमैनोमीटर। नेक्स्ट है कि कंप्यूटर की परमानेंट मेमोरी क्या कहलाती है? तो वो होती है ROM, read only memory, R O M, read only memory. किस अधिवेशन में कांग्रेस उदारवादी और उग्रवादी नामक दो दलों में विभाजित हो गई थी? तो वह है उन्नीस सौ सात का सूरत अधिवेशन। कांग्रेस उदारवादी और उग्रवादी नामक दो दलों में विभाजित हो गई थी, उन्नीस सौ सात का सूरत अधिवेशन। नेक्स्ट है कि तंजोर का वृद्धेश्वर मंदिर किसने बनवाया था? तो वो बनवाया था राज राजा प्रथम चोल ने, राज राजा प्रथम चोल ने। नेक्स्ट है कि मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ हुआ था? तो वो हुआ था अमर अमरकोट के दुर्ग में। मुगल सम्राट अकबर का जन्म कहाँ पर हुआ था? अमरकोट के दुर्ग में। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। वर्ष दो हज़ार चौदह का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित होगा? तो वो होगा ब्राजील में। वर्ष दो हज़ार चौदह का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित होगा? ब्राजील में। नेक्स्ट है कि वर्ष दो हज़ार अठारह का फुटबॉल विश्व कप किस देश में आयोजित होगा? तो वो होगा रूस में। अभी हाल ही में आयोजित हुआ है रूस में। ठीक है, वर्ष दो हज़ार चौदह में के कॉमनवेल्थ गेम कहाँ होंगे? तो वो ग्लासगो में आयोजित हो गए। ठीक है, हो चुके हैं, और वो है स्कॉटलैंड में। वर्ष दो हज़ार पंद्रह का क्रिकेट विश्व कप कहाँ आयोजित होगा? तो वो हो चुका है न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया में। नेक्स्ट आता है कि संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? तो वो करता है लोकसभा अध्यक्ष। संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक की अध्यक्षता लोकसभा अध्यक्ष। नेक्स्ट है कि भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष कौन थे? तो वो थे गणेश वासुदेव मावलंकर। गणेश वासुदेव मावलंकर लोकसभा भारत भारत के प्रथम लोकसभा अध्यक्ष। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत जम्मू कश्मीर को विशेष राज्य का दर्जा प्राप्त है? तो वह अनुच्छेद तीन सौ सत्तर। तीन सौ सत्तर के तहत जो जम्मू कश्मीर राज्य है उसको विशेष राज्य का दर्जा प्रदान किया गया है। आगे आते हैं कि कोई धन कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? इसका निर्णय करेगा लोकसभा अध्यक्ष। लोकसभा ही इसको देखता है कि कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं। विश्व का सबसे बड़ा महाद्वीप कौन सा है? एशिया नंबर वन पे आता है। ठीक है, सबसे सात महाद्वीप है, सात सेवन कॉन्टिनेंट है, और सेवन कॉन्टिनेंट में सबसे बड़ा एशिया और सबसे छोटा हो जाता है इसमें ऑस्ट्रेलिया। नेक्स्ट है कि हैदराबाद किस नदी पर बसा हुआ है? तो हैदराबाद है मूसी नदी पर बसा हुआ। विश्व में चांदी का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? तो वो है मैक्सिको। चांदी का सबसे अधिक उत्पादन है तो वो है मैक्सिको में। क्षेत्रफल के अनुसार विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? वेटिकन सिटी सबसे छोटा देश है। फिर आता है कि स्वेज नहर किन दो सागरों को जोड़ती है? तो भूमध्य सागर और लाल सागर को लाल सागर को जोड़ने का काम करती है स्वेज नहर।
पनामा नहर किन दो महासागरों को जोड़ती है? तो प्रशांत महासागर और उत्तरी अटलांटिक महासागर को जोड़ने का काम करती है पनामा नहर। नेक्स्ट है कि भारत के संघीय क्षेत्र दादरा और नागर हवेली की राजधानी कौन सी है? तो वो है सिलवासा। दादरा और नागर हवेली की राजधानी सिलवासा। क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राज्य कौन सा है? राजस्थान। ठीक है, सबसे बड़ा राज्य राजस्थान और सबसे छोटा गोवा। पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? बाईस अप्रैल को। हर साल बाईस अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। फूलों की घाटी किस राज्य में स्थित है? उत्तराखंड के चमोली जिले में स्थित है फूलों की घाटी। ठीक है, ध्यान रखेंगे। वर्ष दो हज़ार ग्यारह में नवनिर्मित राष्ट्र दक्षिणी सूडान की राजधानी कौन थी? तो वो थी जूबा। दक्षिणी सूडान की राजधानी जूबा। नेक्स्ट आता है योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री। योजना आयोग का नाम परिवर्तित करके कर दिया गया, इसकी जगह नीति आयोग, लेकिन इसके अध्यक्ष जो होते हैं वो भी होते हैं कौन? प्रधानमंत्री। योजना आयोग की जो स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पचास में और नीति आयोग को जो बनाया गया था वो दो हज़ार चौदह में बनाया गया नीति आयोग को। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे ये सभी पॉइंट। आगे चलते हैं, आगे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। और क्वेश्चन है कि आईने अकबरी का लेखक कौन था? आईने अकबरी का लेखक था अबुल फजल, जो कि अकबर के दरबार में हुआ करता था। हॉपमैन कप किस खेल से संबंधित है? टेनिस से संबंधित है हॉपमैन कप। देशबंधु के नाम से कौन जाने जाते हैं? चितरंजन दास जाने जाते हैं। देशबंधु के नाम से किसे जाना जाता है? चितरंजन दास को जाना जाता है। फिर आता है कि अशोक चक्र में कुल कितनी तिलियां हैं? तो चौबीस तिलियां हैं। अशोक चक्र में चौबीस तिलियां हैं। भारत में सबसे पहली फिल्म कौन सी बनी थी? राजा हरिश्चंद्र। हरिश्चंद्र राजा हरिश्चंद्र सबसे पहली फिल्म बनाई गई थी। सबसे छोटी हड्डी कौन सी होती है हमारे शरीर में? तो वो है स्टेपीज, जो कि कान की हड्डी होती है। और सबसे बड़ी हड्डी कौन सी होती है? फीमर, जो कि जांघ की हड्डी होती है। ध्यान रखेंगे दोनों ही, कान की हड्डी स्टेपीज सबसे छोटी और फीमर जांघ की हड्डी वो सबसे बड़ी। नेक्स्ट है कि मानव शरीर में कुल कितनी पेशियां? तो छह सौ उनतालीस पेशियां होती हैं मानव के शरीर में। फिर आता है कि लाल रक्त कणिका R B C red blood cell का जीवन काल होता है एक सौ बीस दिन। ठीक है, और वहीं डब्ल्यू बी सी का जीवन काल होता है महज पाँच दिन, मैक्सिमम पाँच दिन। ठीक है, ध्यान रखेंगे। जंग लगने से बचाने के लोहे पर जस्ते की परत चढ़ाने की क्रिया को क्या कहा जाता है? तो वो होता है जस्तीकरण या गल्वनीकरण। ठीक है, जिसको कहते हैं गैल्वनाइजेशन, जस्तीकरण या गल्वनीकरण, गैल्वेनाइजेशन। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि का नाम क्या है? वो है यकृत, यानी कि लीवर। ठीक है, भारत का प्रथम तेल शोधन संयंत्र कहाँ पर स्थित है? तो वो है डिगबोई, असम में। ठीक है, डिगबोई असम में स्थित है सबसे बड़ा तेल शोधन संयंत्र। यूनेस्को द्वारा कलिंग पुरस्कार किस क्षेत्र के लिए दिया जाता है? तो वो दिया जाता है विज्ञान के क्षेत्र में दिया जाता है। हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण किसने करवाया था? कुली कुतुब शाह। कुली कुतुब शाह ने हैदराबाद में चार मीनार का निर्माण कराया था। आगे है, कांग्रेस द्वारा पूर्ण स्वाधीनता का प्रस्ताव कब और कहां पर पारित किया गया था? तो ये किया गया सन उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में, उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर अधिवेशन में। फिर है कि श्वेत क्रांति का संबंध किससे है? श्वेत क्रांति का संबंध है दूध से, दूध के उत्पादन से। भारत का सबसे पुराना चालू रेल इंजन कौन सा है? तो वह है फेरी क्वीन, सबसे पुराना चालू इंजन। भारत में आपातकाल की प्रथम घोषणा कब की गई थी? चीन आक्रमण के समय की गई थी, छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में आपातकाल की घोषणा। युद्ध की स्थिति में जो आपात घोषित किया जाता है वही आपात यहाँ पर लागू हुआ था जब चीन ने आक्रमण किया था छब्बीस अक्टूबर उन्नीस सौ बासठ में। भारत में भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य कौन सा है? तो वो है आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश पहला राज्य जो कि भाषा के आधार पर गठित किया गया। नेक्स्ट है कि भारत पर हमला करने वाला प्रथम मुस्लिम आक्रमण आक्रमणकारी कौन था? तो वो था मोहम्मद बिन कासिम, जो जिसने सात सौ बारह ईस्वी में भारत पर आक्रमण किया था। सेल्यूकस का राजदूत जो चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था उसका क्या नाम था? उसका नाम था मेगस्थनीज। सेल्यूकस का राजदूत था और चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आया था। श्रीलंका का पुराना नाम क्या है? तो वो है सिलोन, श्रीलंका का पुराना नाम। विटामिन्स की खोज किसने की? फंक ने की है विटामिन्स की खोज। फिर आता है स्टेनलेस स्टील किसकी मिश्र धातु होती है? तो वो है आयरन, क्रोमियम और निकिल। स्टेनलेस स्टील में आयरन भी पाया जाता है, क्रोमियम होता है और निकिल की मात्रा होती है। कांसा किसकी मिश्र धातु होती है? तो कांसा में होता है कॉपर और टीन, कॉपर और टीन, तांबा और टीन। नेक्स्ट है कि स्वामी विवेकानंद ने शिकागो में हुए विश्व धर्म सम्मेलन को कब संबोधित किया था? तो अठारह सौ तिरानवे में उन्होंने संबोधित किया था शिकागो में विश्व धर्म सम्मेलन। नेक्स्ट है कि जलियांवाला बाग हत्याकांड कब हुआ? तेरह अप्रैल अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस में हुआ था। तेरह अप्रैल उन्नीस सौ उन्नीस अमृतसर में जलियांवाला बाग हत्याकांड। पृथ्वी पर उत्तरी ध्रुव में सबसे बड़ा दिन कब होता है? तो वो होता है इक्कीस जून को। सबसे बड़ा दिन इक्कीस जून। महात्मा बुद्ध ने अपना पहला उपदेश कहाँ दिया था? सारनाथ में दिया था पहला उपदेश।
साइमन कमीशन के बहिष्कार के दौरान लाठीचार्ज से किस नेता की मृत्यु हो गई थी? तो वो थे लाला लाजपत राय। लाला लाजपत राय की मृत्यु हुई थी। भारत में निर्मित प्रथम कंप्यूटर का नाम क्या है? तो वो है सिद्धार्थ। प्रथम कंप्यूटर का नाम सिद्धार्थ। फिर है कि गायत्री मंत्र का उल्लेख किस ग्रंथ में है? तो वह है ऋग्वेद। ऋग्वेद में ही गायत्री मंत्र का उल्लेख मिलता है। नेक्स्ट है कि मानव शरीर में पाचन क्रिया अधिकतर किस अंग में संपन्न होती है? तो वो होती है छोटी आंत में। मानव शरीर में पाचन क्रिया अधिकतर किस अंग में संपन्न होती है? छोटी आंत में। आगे है <clears throat> अनुवांशिकता के नियम का प्रतिपादन किसने किया था? तो ग्रेगर जॉन मेंडल ने किया था अनुवांशिकता के नियम का। ठीक है, मानव द्वारा सबसे पहले किस धातु का प्रयोग किया गया? तो वो किया गया था तांबे का, कॉपर का सबसे पहले प्रयोग किया गया था। बॉल पेन किस सिद्धांत पर काम करता है? तो पृष्ठीय तनाव पर काम करता है। रेशम के कीड़े किस वृक्ष की कोमल पत्तियों पर पाले जाते हैं? तो वो पाले जाते हैं सैतूत की पत्तियों पर। राजस्थान में खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तो तांबे की खान के लिए प्रसिद्ध है। तो गाइस यहाँ पर आज हमने दो सौ क्वेश्चन कंप्लीट कर लिए हैं, जो हमारे एक हज़ार क्वेश्चन हैं, Lucent GK के क्वेश्चन है, gk inhindi क्वेश्चन है, gk question and answers हैं। ठीक है, बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल क्वेश्चंस हैं। एक हज़ार क्वेश्चंस आपके एक साथ एक ही टाइम में कवर हो जाएंगे, तो ये बहुत बड़ी बात हो जाती है। ठीक है, अठारह बीस मिनट की वीडियो में आपके सौ क्वेश्चन एक साथ तैयार हो जाएंगे। कल एक वीडियो बनाई उसमें तो बीस बीस मिनट की अगर मान लीजिए अप्रोक्स हम सौ सौ क्वेश्चन डेली करके चलें तो दस दिन के अंदर हमारे एक हज़ार ऐसे क्वेश्चन हो जाता है। मोस्ट एक्सपेक्टेड क्वेश्चन तैयार हो जाते हैं जो एग्जाम में देखने को मिलते हैं। सभी एग्जाम्स के लिए बेनिफिशियल है, पर्टिकुलर किसी एक एग्जाम को फोकस करके ये नहीं है। क्लियर? तो थोड़ा सा सपोर्ट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट कीजिए, लाइक करके चलिए, अपने हिस्से का लाइक का बटन दबा दीजिए, ठीक है, और शेयर कीजिए व्हाट्सएप पर, फेसबुक पर ज़्यादा से ज़्यादा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाली सभी वीडियोस के नोटिफिकेशन मिले और सबसे पहले मिले। अभी तक के लिए इतना ही, धन्यवाद।